Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy YouTube channel. बच्चों, आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट derivation की बात करने जा रहे हैं, जो derivation है class 11 physics term 2 के chapter waves में से, और ये derivation है वेव वेलोसिटी और पार्टिकल वेलोसिटी के बीच का रिलेशन। जब भी एक वेव चलती हुई जाती है तो दो चीजें चल रही हैं, एक तो वेव चलती हुई जा रही है और रास्ते में जो भी पार्टिकल आ रहा है उस पार्टिकल को वो ऑसिलेट करवा रही है, तो वो पार्टिकल भी चलना शुरू कर देता है, है ना। जैसे ये वेव है, ये, ये पार्टिकल्स हमारे रखे हुए हैं और यहाँ से एक डिस्टर्बेंस गुजरा we velocity से और ये पार्टिकल ऊपर नीचे ऑसिलेट करने लग गए। तो एक तो ये v चल रहा है, this is the velocity of wave, कि ये जो डिस्टर्बेंस जूम कितना तेजी से आगे जा रहा है, that is the velocity of wave. और रास्ते में जो पार्टिकल डिस्टर्ब हुआ है इसके कारण वो जो चलने लगा है, ऑसिलेट करने लगा है, तो उसकी भी तो कोई वेलोसिटी होगी किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे। तो उन दोनों वेलोसिटीज के बीच का रिलेशन क्या है कि velocity of wave and velocity of particle के बीच का रिलेशन क्या है। एक छोटा सा derivation है, इसको हम करते हैं और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जरा ध्यान से देखना। तो वेव की इक्वेशन क्या होती है, एक वेव जो positive direction of x axis में ट्रेवल कर रही है उसकी वेव, उसकी इक्वेशन होती है a sine omega t minus k x. अगर आपको नहीं पता इस इक्वेशन के बारे में तो मैंने पिछले वीडियो में इसको डिराइव किया है, तो वहां से जाकर आप ये रिलेशन देख सकते हो, y equal to A sine omega t minus k x. ठीक है, तो देखो ये, ये y क्या है, ये y एक ऐसे पार्टिकल की, जैसे, जैसे ये वेव है, है ना, तो x distance पर एक पार्टिकल है, ये पार्टिकल जो इस वक्त यहां है, इस वक्त यहां है ना, वेव, वेव ऐसे का मतलब क्या है कि ये वाला पार्टिकल यहां है, ये यहां है, ये यहां है, तभी तो ये पैटर्न बनता है। तो यहां पर जो है पार्टिकल वो इस वक्त यहां है, यानी उसकी वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट मीन पोजीशन से क्या है, y। तो x distance पे t time पे पार्टिकल का y निकालना हो तो इससे मिलेगा। तो ये पार्टिकल की डिस्प्लेसमेंट के लिए इक्वेशन है हमारे पास, और वेव चल रही है एक्स एक्सिस में, तो x जो बढ़ रहा है जिस रेट से, वो वेव की वेलोसिटी है, यानी पार्टिकल की जो वेलोसिटी है जिसको हम vp लिख लेते हैं वो है dy by D T, और वेव की वेलोसिटी है वो है dx by D T, क्योंकि पार्टिकल किस में चल रहा है, पार्टिकल चल रहा है y में, और वेव किस में चल रही है, x में, तो पार्टिकल की वेलोसिटी है dy by D T और वेव की वेलोसिटी है dx by D T at any instant. ठीक, इन दोनों के बीच में हमने रिलेशन निकालना है। तो पार्टिकल की वेलोसिटी क्या हुई, dy upon D T, तो इसको कर दो differentiate, a as it is sine omega t minus k x, इस पे चेन रूल से इसको डिफरेंशिएट करो ना, साइन थीटा, चेन रूल आपने पढ़ा होगा कि अंदर वाले को हमने देखना ही नहीं है अभी, साइन थीटा है ये हमारे पास सिंपली। जैसे चेन रूल आपने पढ़ा होगा ना कि y equal to sine two x plus one है सपोज, ठीक है, मैथ्स में आपने पढ़ा होगा, तो आप अंदर वाले फंक्शन को मत देखो। सो दिस इज जस्ट, इसका आप डेरिवेटिव अगर निकालोगे x के रिस्पेक्ट में, so this is just cos of theta, अंदर वाले को देखो ही मत, अंदर जो है उसको एज इट इज लिख दो, इनटू, अब अंदर वाले का डेरिवेटिव करो, टू एक्स प्लस वन का डेरिवेटिव होगा टू, तो पहले अंदर वाले को इग्नोर करो, फिर मल्टीप्लाई करके अंदर वाले का डेरिवेटिव लिखो, इस तरीके से डिफरेंशिएट करते हैं। तो पहले तो इसका डेरिवेटिव हो जाएगा cos omega t minus k x into, अब इसकी बारी, अब देखो यहां दो वेरिएबल्स हैं t और x, लेकिन आप t के रिस्पेक्ट में कर रहे हो तो आप x को कांस्टेंट मानोगे। जब दो वेरिएबल हो, एक को कांस्टेंट मान के दूसरे के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया जाए तो उसको बोलते हैं पार्शियल डिफरेंशिएशन। तो हम पार्शियल डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, t के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो ओमेगा टी का डेरिवेटिव ओमेगा आ गया, जैसे टू एक्स का टू आया था, और के एक्स का जीरो, क्योंकि t के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो x को हमने कांस्टेंट मानना है। So this is the particle velocity. अच्छा, वेव वेलोसिटी अभी हम निकालेंगे, बट हम पहले इसी इक्वेशन को अगर एक बार x के रिस्पेक्ट में भी डिफरेंशिएट करें तो क्या होगा, a cos omega t minus k x, omega t का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा इस बार क्योंकि x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, माइनस के एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा माइनस के। अच्छा, एक बार इनको हम डिवाइड कर लें, अगर अगर मैं vp upon d y upon d x करता हूं, vp upon d y upon d x करता हूं, तो दिस अपॉन दिस करने पे a ओमेगा को पहले लिख लो, a omega cos omega t minus k x upon minus a k cos omega t minus k x. क्या क्या कैंसिल हुआ, ए से ए कैंसिल हुआ, cos omega t minus k x से cos omega t minus k x cancel हुआ, ओमेगा बाय के बचा माइनस में, minus omega by k. So VP upon d y by d x equal to minus omega upon k. और अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं कि ओ, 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 <laughs> ओमेगा अपॉन के वेव की वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है। कैसे? ओमेगा अपॉन के, ओमेगा होता है टू पाई बाय टी, के होता है two pi by lambda, two pi से टू पाई कटा, लैम्डा अपॉन टी आएगा। ये लैम्डा अपॉन टी मतलब क्या, कितना डिस्टेंस कवर करती है वेव कितने टाइम में, तो वो लैम्डा डिस्टेंस कवर करती है ना, एक पूरी वेवलेंथ कवर करती है अपने टाइम पीरियड में, which is capital T. So this is distance covered इतने टाइम में, इतना डिस्टेंस कवर्ड इतने टाइम में, तो लैम्डा आगे जाती है कैपिटल टी टाइम में, तो ये वेव की वेलोसिटी है v, तो omega by K is nothing but wave velocity. तो यहां से हमको मिला V P equal to minus V W into D Y by D X. This is the relation between wave velocity and particle velocity, where dy by dx is what? पढ़ा है ना आपने, dy by dx क्या होता है? कर्व का स्लोप होता है। जैसे यहां पर एक पार्टिकल है, ये, ये कर्व बना है ना वेव का, ये बना है, यहां पर एक पार्टिकल है, सपोज ये पार्टिकल है, ठीक है। इस पार्टिकल के लिए अगर आपको रिलेशन निकालना है तो आप यहां पे पहले टेंजेंट ड्रॉ करोगे, ये टेंजेंट यहां से थीटा एंगल बना रहा है, तो इसका स्लोप क्या होगा, इस पार्टिकल का जो स्लोप है वो tan थीटा होगा। तो इस पार्टिकल की इस इंस्टेंट पे वेलोसिटी, देखो जो पार्टिकल की वेलोसिटी है, पार्टिकल तो ऑसिलेट कर रहा है ना, और वो ऑसिलेटरी मोशन जो है वो एक्सेलरेटेड मोशन है, तो इस पार्टिकल की वेलोसिटी तो बदल रही है। तो जिस इंस्टेंट की बात हो रही है, यानी जिस इंस्टेंट पे ये पार्टिकल यहां पर है, उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे इस पार्टिकल की वेलोसिटी वेव की वेलोसिटी से ऐसे रिलेटेड होगी, और यहां पर ये क्या होगा, ये होगा स्लोप, यानी कि tan थीटा उस इंस्टेंट पे। स्लोप आपको सिखाई हुई है, मैथ्स में भी आपने सीखी होगी, तो आई होप आपको पता होगा, बट वहां तक कोई पूछेगा नहीं। डेरिवेशन हमारा यहां पे खत्म हो गया है कि particle velocity is negative of wave velocity into slope of curve at that point. ठीक, तो इसको प्रिपेयर कर लेना। दो नंबर में बहुत सारे स्कूल्स में मैंने देखा है कि ये क्वेश्चन आता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, उस बेसिस पे इसको प्रिपेयर कर लेना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।